क्रिश्ना वोई हमारे बेलों को हाग के ले जा रहा है जा बचाओ उने शीवननी लारी कि बारबा शवड़ आफ़ ए्वार शवशवार सारी ओिल सारी ऑर भी सारीर अभी सारीर के वार सारीर खंड़ सारीर सारी-टु़ रार कर दो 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 कर गन्षाओ सुपसुपसुपसु जूगेबगेब। भुटुड़ है एए क्युट है यब यद है ह vagy इर वर एकट वाइन चल्च बाव भुथा ऐले borg्लान भात्तो भेल्म AT करतों जो सी कहते शुद्धा कि आंद्धा मिन नहींत, है। शीवा अidadती शीवा नंद्धा चल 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 अधा, ऐे अंबर तक उद्धा नंदी है तु शिवनंदी नंदी जगडर तुझसे कर दे बढ़के कुछ तू अब शिवनंदी नंदी चल तू अक्केला तुझसे हर मेला जो भी टकराए वो तो मिट जाए तू ही स्वर्ण का लश्य सित्र जब जाए तू है आज के दिन मंडी में नीलामी के लिए जो माल आया है वो चुकोटी की मुङफ़ली है आज बाजार में उसकी बोली एक्यासी रुपे से शुरू होगी एक्यासी रुपे पचीस पैसे मेरी भी बोली है इसकी बोली है एक्यासी रुपे पचीस पैसे एक्यासी रुपे पचास पैसा एक्यासी रुपे पचास पैसे मेरी बोली है क्यासी रुपे पचास पैसे तुमारा 50 रुपया, 80 रूपया, 86 रुपया, मेरा 80 रुपया, 25 पैसा, 86 रुपया, 25 पैसा, आप उनका 90 अरे प्रधाजी आगे ए तुम बोलो, 80 रुपये, तुमारा, और तुमारा मेरा बाय 80 रुपए ओ नायक जी आपको बोली का आगणा 90 से गिरा कर 80 करना था तो बोली रखी काई को उची बोली बोलने में कोई खराबी है कोई नहीं जो भी कीमत तुम बोल रहे हो उसे तुम वसूलोगे कैसे तेल बेच कर ही न तुम जानतों हम यहां पर बोली क्यों लगाते है किसान अलग अलग जगों पर नहीं जा सकते क्योंकि कीमते अधिक है तेल की पिराई करने वाले कहीं और से नहीं खरी सकते क्योंकि वहां भी कीमते अधिक है विया पारियूस समान को कहीं और नहीं बेच सकता है जो एक बार यहां बिख चुका हो किसान उत्पादन करने वाला और बेचने वाला सबी यहां एक साथ इकटा होते हैं इसलिए हमें एक मजबूत संग बनाना है एक तामे ही बल है और संग के नियम अडिग है सदस्यों दोरा लिया गया फैसला अंतिम है जो भी इसके खिलाप जाएगा उसे इस बाजार में जगा काभी नहीं मिलेगी महें शुरू करो सब लोग कहा है लड़के वाले आने वाले है बहू कहा हो तुम सुनिए आज मैं कैसी लग रही हूँ अगर लड़के वालों ने तुम्हें लड़के समझ कर शादी के लिए पसंद कर लिया तो फिर मेरा क्या होगा जैने मन मैं तुम्हें कैसे छोड़ सकती हूँ शोना अरे सासुमा जाकर देखो कावेरी तयार हुई की नहीं बुलाला उसे जाती हूँ तू हैरानी तड़ पाला यू मच को अल्ला हूँ अल्ला हूँ अल्ला हूँ अल्ला हूँ देखो तो लड़के धड़के प्यारे इसके अल्ला हूँ यारो देखो ये जो नाचे दर्वी मेरा कोई जीने का मसा आ रहे हैं तुम तयार नहीं होई जांस कर रही हो अगर वो लड़का नहीं आ रहा है तो इसी को आ जाने दो चाइल्ड होड लव स्टोरी है मेरी चाइल्ड होड स्टोरी है पहले चश्मा उतारो अब बताओ ना वो जब दस साल का था तब की बात है क्या क्रिश्णा पढ़ाई कैसे चल रही है मेरे दिमाग में कुछ नहीं गुस्ता है बड़ा सांडा मिलता है मुझे किस तरह की बात कर रहे हो तुम अगर तुम कड़ी महनत से पढ़ोगे तो अच्छी नौकरी मिल जाएगी अच्छे पैसे भी कमाऊगे और ऐसी बेंज गाड़ी भी खरीच सकते हो कावेरी इधार आना मैं ये बेंज कार खरीदने के लिए इतना जादा महनत क्यों करूँ मतलब अगर मैं कावेरी से शादी कर लूँगा तो ये बेंज कार मेरी ही हो जाएगी ना अरे पाप्रे सासुमा कावेरी और ये बेंज कार दोनों मेरी होगी ए कृष्णा स्कूल जाने के समय पे तुम कंचे खेल रहे हो वहाँ परिक्षा है इसी लिए तो नहीं गया परिक्षा के दिन तो स्कूल जाना बहुत ज़रूरी होता है ये परिक्षा सबसे बखवास चीज होती है गुरुजी किताबों में देखकर पढ़ाते हैं अगर हम अपने दोस के पेपर में जाकर नकल कर ले तो इसमें कोई बुरी बात है क्या अब को मना किया था ना यहाँ पर आने के लिए अब चलिए यहाँ से सासुमा क्या है कावेरी याद करती है ना मुझे यह लड़का भी ना रुक बताती हूं तुझे एई रुक ना सासुमा कावेरी भी मेरी और वो बेंसकार भी मेरी है हैपी बर्दे फोक मारो फूको ना क्या का अरे फूक मारना कौन बदमाश कहीं का तु अब घर में भी घुसाया एजी लगाईए तो ज़रा इसको दो चार इसको छोड़ो इसको इतना शेय देने के लिए ये जिम्मेदार है मैं से थपड मार दिया मैंने उसे थपड कस की मारा था ताय क्या हुआ मास्टर ने मुझे कम नंबर दिये थे इसलिए उसे मारा पोस्ट मैन ने एडरिस भूचा उसे भी थपड मारा और चुड़ी वाले को उसे थपड जोर से मारा उसके बाद सारे गाओं के लड़के मुझे डरने लग गए उन लोगों का तो भगवानी मालिक है जो देखने आ रहे क्रिश्ना टार्गेट 21 कमिंग अलर्ट रहो बॉइज अपनी पोजिशन ले लो चल चल मरने के लिए तुम्हें मेरी ही गाड़ी मिली थी मरना ने बॉस मारना चाहता हूँ तेवर दिखा रहे हो मुझे पोच चाहिए क्या चाहिए बॉस बोलो जल्दी बोलो उसे छूड़ दीजे ने बॉस आपने कभी सुना नी लेला मजनू, रोम्यो जिलिट, क्रिष्णा, कावेरी क्रिष्णा कोन है? आपके सामने खड़ा है बॉस और कावेरी? जिसे आप देखने ही जा रहे हो वो मेरी जाने बॉस तो तु है वो चिर्कूट मैं ही हूँ बॉस मेरे पास तेरी सारी इंफॉर्मेशन थी तब जानता हूं मा तेरे बारे में बिल गेर्स भूल जा उससे भी जादा पैसा है मेरे पास एक बार मेरे पीछे देख वन सेकेंड बॉस आपके लिए तो यही काफी है हाँ इधिर बीछ पागल खेहाँ का नमार मुझे मार मार यही हीट मी मारू बच्छन शूट अभड मेरे नाकूरड़ या तुमने पत्थर मार यह चीटिंग चीटिंग मैंने तुझे इससे मारा है बॉस वन सेकंड, बॉइज, रिपीट, रुको, सब रुको, बॉस, अगर मैं अभी भी कावेरी का पीछे ना छोड़ू, तो आप मेरे साथ क्या करेंगे, वेरी सिंपल बॉस, इसके बाद मैं बेल के बीच से मारूँगा, फिर जामून के बीच से, फिर आम की गुटली से, इसके बात क्या करूँगा, पता है, सीधा कठल से ही मारूँगा, बॉस, जाने दो बॉस, बस ऐसे जानकारी के पूछ रहा था, सवज गया, बॉस, मैंने कावेरी को छोड़ दिया, तो नाइस ऑफी बॉस, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपसे कावेरी पूछे, तो नायक, लड़की को देखे बगर भागया हो, लड़के की आने की ख़वर पूरे गाँ में फैल गई है, जरूर इन में से किसी ने ये ख़वर फैलाई होगी, जब तक पता नहीं लगता किसी को नहीं छोडूँगा, बाबुजी, ये तले पापड कहां रग दू, आरे उसे कार पे फैला दे, ब्रिलियंट जॉप, ग्रेट, इस देवी शेटी तक पहुंचना लोगों के लेक सपने जैसा है, लेकिन तुने मेरे पिछले चार साल का सारा ट्रैक धूण लिया, मेरे कम्पलीट बायो डेटा, मेरी इंपोर्ट डीटेल्स, और एक्सपोर्ट भी, कोई तो नमक हराम है, जिसने इस सारी इंफिर्मेशन लीग की है, कौन है वो, बताओ मुझे, सर, इसका बाप यहाँ आया है, सलाम वाले कुम शाकुत अले खान साब, सब खेरियत, इर्फान कैसा है, हमारा सबसे सिंसियर आयरेस ओफिसर, चार दिन हो गए है, लेकिन मेरा बेटा घर नहीं आया, उसका फोन भी बंद है, कमप्लेन भी की लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ, अब आप ही कुछ करिए, यह इर्फान का बेटा है ना, हाँ, इसे सही तालीम देना, इसे यह मत सिखाना की जिन्दगे में क्या करना चाहिए, बल्कि यह जरूर सिखाना की क्या नहीं करना चाहिए, पपा से मिलना है, जाओ मैं ढूंडता हूं से, जाईया, आरे देर हो रहे है, जल्दी करो, कावेरी कहा हो, ऐसी ही खड़ी रहो, रवार लेलो, लेडिज रुमाल, जैंट्स रुमाल, रुमाल लेलो, आरे क्रिष्णा दीदी आ रही है, अला, कैसा लग रहा है, राज कुमार के जैसा ना, अरे बंदर जैसी शकल है, हेलो, सौ करोड का मालिक लिए, बाबाजी के ठुलू, अगर कल को रिष्टा लेकर आज़ता नही है, तो चटमंगनी पढ़ व्या करके सब कुछ निप्टा देती मैं, लेकिन इसे तो मेरी इस जिन्देगी बरबाज कर दी, किसने, और किसने, तुम्हारे लाड लेने, अरे ये तो क्रिष्ण का नईया है, ये जो भी करता है ना, उसके पीछे कारण होता है, आहा, बड़ा सी क्रिष्णा, मुझे पकड कर रहा है, अगर ये असली हीरो होता, तो सीधे मेरे पापा की पास जाता, और बहादरों की तरह, उनसे बेरा हाथ मांग लेता, लेकिन ये तो बहुत दर्पोक है, क्रिष्ण, इंसल्ट हो रही है, तू देख रहा है, देख, इसका पापा गोइ गो आसके डॉटर, फिनीश तर मैटर, हाँ, आज क्रिष्णा बासुरी बजा के ही रहेगा, जैब हो ले, जैब हो ले, काविरी, क्या वो सच में पूछेगा, मुझे डर लग रहा है, अरे डरो मत, डरो मत, आज जितनी स्पीड से जा रहा है नहीं, वैसी ही चलता तो मैं म बन जाती, हाँ, अरे गोरी परोसके गाउं से तेरे लिए शादी का रिष्टा है था, क्या हुआ उसका, क्रिष्णा, अगर तुम हाग कर दो ना, तो मैं अपनी सगाई तोड़के तुम्हारे साथ भाग चलती हूँ, यह तो पीछे ही पड़ गई, देखा रहा भावी, इ इस बार तो गई, जयराम जी, पुझा रीजी, आप कैसे हैं, सारे भगवान को भोग लगाते हैं न, पूर्णमाशी कब है, वो तो कल्ती बेटा, अच्छा कल्ती, किसी नहीं मुझे बताया नहीं, यह गदा पूर्णमाशी का चान ढूंड रहा है, और इस चान की कदर ही अगर प्यार करता है तो पका पुछेगा एए, इनका रास्ता रोप दो छुपन छुपाई आँख मिचाली, अकड़ बकड़ और बंबे बो असी नबे और पूरे सौ, सौ में लगा धागा और चोर निकल के भागा क्या क्या वहीर क्या रहाँ पर आँ यह दो प्र sand को वफ दूए करस। कर दो क 83 बाहतन你在 विस consider अ कलिक राते हैं के भादे हैं कि लिए मेरे अगे साहा झास कि वराव बंगुर ज के व्रेफंग कि उरे कर बंग कि उना बंगुर है फह वाईप एजूग एजूः फया आएब लुभ झाएब एजुड़ झाएब एजूः आएब एजूख एजूग कर दो других सार्वी निएर एागार वांगार दिलू एजूग़ झाएब एजुड़ है प्रिफ एजूग झाले कर लेगार वांगार इजूग है लाले में यह सबी मित्तई सूरी के आदमी हैं बाजार में जो हुआ उसके दुश्मनी निकालने के लिए आये थे फटाफट पॉलिस को फोन करो अगर मेरे मरने से सब ठीक हो जाएगा तो मैं मरने के लिए तैयार हूँ इन सब को ऑस्पिडल ले करके जाओ मलाम पट्टी करवाओ और सब को पंचयात में आने के लिए बोलो क्रिश्ना आया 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 क्रिश्ना के आने से पहले एक पढ़ियाला पेक माले क्या अरे नहीं वो आजाएगा तो अबे नहीं पता चलेगा अबे मत कर अबे मरवाएगा मोटो तू चल्दी पी बच्चान क्रिश्ना सब कुछ रेडी है अच्छा अचार कहां है अच्छा अच्छार कहां है अच्छार कहां है तो भाग के ले के आप पास सीता राम सीता राम बहुत बना किया था लेकिन उसने ही बोला चुटा पैकेट और बड़ा रग दे या चार हां बना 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 हां बस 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 प्यो चार्स चार्स क्या हुआ चुटकू वो सरपे चड़ गई ना पहले मैंने पानी मिला दारों में फिर तूने पानी मिला गुरू से उस्तादिया क्रिष्णा वो है ना एक और बुतल निकली मसा गया नमस्ते नायक जी नमस्ते नायक जी नमस्कार ये साब मुंबई से आय है लॉयर है ये आपका पता पूछ रहे थे इसलिए यह यहां ले आए नमस्कार एक्स्क्यूज मी वन मोर टी विदाओट शुगर आम शिनॉय फॉम गोल्डन इगल कंपनी मिस्टर नायक आधिंग यॉर वेरी लखी दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनिया गोल्डन इगल के मैनेजिंग डारेक्टर मिस्टर शेति से मिलने का इंतिजार कर रही है किसी को जल्दी अपॉइंटमेंट नहीं मिलता लेकिन मिस्टर शेति ने सिर्फ आपको एपॉइंटमेंट दिया है नेक्स्स फ्राइडे 11.30 आपके उनसे मीटिंग है ओफिस लॉबी में आदे घंटे आपको इंकिजार करना पड़ेगा सिर्फ आदे घंटे एए एए पापा वो मच्छर था मच्छर है हाँ तुमारा एमडी अगर नायक जी से मिलना ही चाहता है तो उसको यहाँ पर आना चेना इतनी सिवास समझ में नहीं आ रही एक्सक्यूज मी टी शुगरलेस है थोड़ा साबधान रहेगा यहाँ मच्छर बहुत है एए क्या कर रहे हो कमर के नीचे ने उपर ही रहने दो कमर के उपर हो संसकारी कमर के नीचे सेक्सी लगोगी अपनी लच के लिए कमर तो दिखाओ इसको देखकर लड़के आहे भरेंगे छी यार क्या छी अरे क्या करीओ माँ खड़े होगे अनधी आजाओ क्या पुए जहें बाई प्रुड़ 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 पुल्ला रेड़ी की? हमारे पुल्ला रेड़ी की? सर यहाँ न? बोलो भाई यह पुल्ला रेड़ी जब भी यहाँ आए तो जनता की भीड होनी चाहिए यह सब क्या है? इलेक्शन के टैम है भाईया जनता बीजी है अरे हमारे वस्या के दिन ही यह इलेक्शन क्यों आता है बार बार बड़े भाई बड़े भाई बड़े भाई बड़े भाई शायद आप नाराज हैं क्योंकि मैंने सिंडिकेट बैंकी मीटिंग अटेंड नहीं की सौरी भाई मैं फ्री नहीं था आज तो मेरी वेडिंग अनिविरसरी है कोई बात नहीं रेड़ी तुम तो बहुत बड़े आदमी बन गए हो इसी तो रहोगे उतना भी बड़ा आदमी नहीं बना हूँ बस रोजी रोटी चल जाती है वरना भोग यह मरता लेकिन कुछ लोग मेरे बिजनस को बरबात करना चाहते है इसकी तो किसमें इतनी मजाल की शेर के मुँ में हाथ डाले बस नाम बताःए है चुटकी बजाते ही हिसाब बराबर यह क्या है भाई कन पटी पे गन तो सब बग दिया भाई इसने दोखा दिया अपनी मा की कसम भी खाई थी इसने बज़ रहे है बज़ रहे है फोन उठाओ फोन उठाओ हेलो भाई ये लोग दुकान बंद गरवारे अरे कौन क्यों और कहां कटकर उसको कटकर दूसरा उठाओ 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 हेलो भाई कोई हमारी फैकली सीज कर रहा है अबे कौन है कहां है क्यों कर रहा है ओर ना कटकर कट कर दे भाई अब फोन मत उठाना वरना डिप्रेशन से मर जाएगा क्योंकि अगले पांच मिनिट में तू सीरो हो जाएगा ये मेरा साठ साल पुराना पुष्टैनी बिजनेस था भाई सिर्फ एक बार मुझे माफ कर दी मैं तो मजाग कर रहा था ठोक ना देना ओयल सिंडिकेट में लोग मेरी जगा लेने का सपना देख रहे हैं ये उन सभी के लिए चेतावनी है एपी वेडिंग अनिवेसरी मिस्टर रेड़ी नाव गेट लॉस्ट कि ये चिपकली हमारे गाउं में काईसे यागई हाई, ही ही वे इन हुलिर्दर्ग, इस ए 400-year-old market वेरे बिए ये उल्लिटिसनली ए ब्रिंग देख देजिनली विए ब्रिखुले इन लंफ देखुलेज समस्वान ओड़ी देखूब देखां। थैंक यू रुमाल ले लो नो थैंक यू ए बगवान ये तु मेरा खताना लुटने जा रही है तुम कौन हो? गंगा कहां से आई हो? मुंबई से आई हो क्या करने? यहां शूटिंग करने आई हो क्या शूट करने आई हो? यहां पुरानी तक्निक से आईल कैसे निकाला जाता है उसके बारे में रिपोर्टिंग करने इस गाउं में आई हो बग्चप! देखो ना इसे कैसे टीन के डबे की तरह उठा रखा है इसको कितनी तकलीफ हो रही होगी अरे नहीं, बिलकुल नहीं मुझे इतनी सॉफ्टली उठाया है, मुझे बड़ा मजा रहा है नियूस पढ़ते वक्पी तुझे ऐसी उठा के रखे क्या तेरा तो कुछ नहीं जा रहा है लेकिन इसकी बाजों में दर्द हो रहा है ना नहीं हो रहा है अरे ड्राम उठाने की आदोत है पर ये तो फूल जैसी है क्रिश, ये बंबई की गुडिया को नीचे उतारो भगवान इस चुडेल से बचाना इस दिन या रुकोगी? चार हफते तुम कहा रुकी हो? इस गाव की प्रधान की हाँ रुकने वाली हूँ मेरे घर रुकी तो टांगे काट दूँगी डोंट वरी प्यारी बेटी तो मेरे घर पर रुक सकती हो ये क्या क्या दीदी? ऐसे चिखनी मीठी रसमलाई को क्रिशना के समने परोज दिया बाच्चार, फ्लीज बेरी हल्प करना लो दूद ये क्या कर रहे हो तो मुच्छों को ताक्यू दे रहे हो क्रिकेट मैच खेले हुए काफे दीन हो गए आओ ना अभी खेलते हैं क्या हुआ? बाव डर लग रहा है? मैं डर नहीं रही हूँ मैं इसलिए डर रहे हूँ कि हमारा मैच बीच में रुक सकता है झाओ नहीं उतरा करकेट काभी तक शेर कितना भी बुड़ा हो जा शिकार नहीं बोलता है क्या बोल रहे हैंब कोई सुन लेगा हॉप उझा हई हम और एए हे बगवान नाड़न पालल बसू क्या हूआ? सासुमा, इसे अपने कम्रे में आज सुला लीजे ना पर क्यूं? हमारे कम्रे में आज बहुत मच्छर है सासुमा क्या है बहु? आज इसको अपने कम्रे में सुला लीजे क्यूं सुला लूँ? हमारे कम्रे में बहुत मच्छर है हाँ, हाँ, मच्छर है हां, बतचन, क्या हो रहा है वहाँ पर? मैं बता नहीं सकता. क्रिश्ना लीला,। तुम खुदी देक最近 है. यह क्या है? इसे बाटी के बटे पर. मैं इसे खा सकती हूब. बतचन! तू मिला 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 जी, खिला खिला खिला, तू मीरी सजिला. तू मेरी सचनी इस तरह पकड़ते हैं इस तरह डुबोते हैं और ऐसे मुह तोर दूब वाउ यह तुमने कैसे किया हाथ अट चुड़े अरे तुम्हारी बेहन हमारी कमरे में ताग जाग कर रही है अरे नहीं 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 बिलकुल नहीं पहले तुम अपनी बेहन की शादी कर दो उसके बाद ही हमको इमाच कहले है प्लीज क्रिश्ना यह बहुत हाड़ है अरे ऐसे नहीं ऐसे पकड़ते हैं ऐसे खीषते हैं सब अंदर चला जाता है वैसे ही खिला जैसे तुमने पहली बार खिलाये था क्रिश्ना मैं अपने मूँ से पकड़ती हूँ और तुम अपने मूँ से खीष लेना मूँ से निकाल चुड़े कावेरी हमें देख रही है इस सुम्र में क्यों कर रहे हैं ये सब इतना सब कुछ हो रहा है ये बुढ़िया कहा चली गई इतना इंट्रेस्टिंग मैच चल रहा है और तुम छिला रही हो अरे नहीं सासुमा भी उपर आ रही है आप यहां सोजाओ मैं सीडियों से निचे जा रही हूँ अरे अरे हमारा मैच अरे कैसा मैच पार परसके आपको अरे बैटरी को भी अभी डाउन होना था क्या हो रहा होगा वहां कृष्णा परमात्मा कुछ होने मत देना प्लीज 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 क्या बोल रहे हैं यहां के लोग आप एक बर फिर से सोच लिजेए सर हमारी कंपनी को किसी भी हालत में हैं बैनिफिट नहीं होगा सर रिमेंबर वन थेंग मानी केन बाइवरिटिंग तुम पैसा फेको और तमाशा देखो सब लोग मान जाएंगे भाईयो भारत के सबसे बड़े व्यापारी गोल्डन इगल कंपनी के मालिक शरेमान देवी शेटी आज हमारे बीच में हैं उनके यहां आने का उद्देश वो खुद अपने शब्दों में कहेंगे जय जवान जय किसान जो डेट सो रुपए में बेच रहे थे हमारी गोल्डन इगल कंपनी उसी को दो सो रुपए में खरीदेगी किसी को कुछ पूछना है आपके मन में जो सवाल है उससे पूछ सकते हैं होई भगवान हम सबकी इच्छाइप पूरी कर रहा है तो फिर पूछने की क्या जुरुरत हम सब लोग तयार है या बोलते ओ टोग को अ है और दरलन दंदी ब्राइंड आप यहाँ खरीदने के लिए आए बेचने के लिए खरीदने के लिए उससे बेचेंगे इसे। ओहो, यहां बैठे सभी लोग मालिक की हैसियत से आएं। पर मुझे तुम्हारे मालिक होने पर शक है। तू ओनर नहीं लगता, ब्रोकर लगता है। यह क्या क्रिश्णा, तेल कंपनी के मालिक को ब्रोकर कैसे गज़ सकते हो। बैश भाई, आप मुझफली खरिदते हो और उसका तेल निकाल कर दुकान पर बेचते हो। लोग उसे खरिदते हैं। तुम एक मालिक हो, यह सब जानते हैं। लेकिन इस आदमी ने तो कुछ किया ही नहीं, हमसे खरिदेगा और किसे और को बेचेगा। तो जो बीच में आकर हमारी बिकरी को बढ़ा देता है, उसे हम क्या कहते हैं। ब्रोकर। तो आपको समझ नहीं आया, ब्रोकर या ओनर, हाँ, यही डाउट है ना तुमें। डाउट नहीं है, यकीन है। चलिए जाने दीजे ब्रोकर साब, बताइए तेल आप किस कीमद पर बेचेंगे। 140 रुपीज हमसे जब 200 में खरीद रहे हो, तो 140 में कैसे बेचोगे। यह तुमारी समझ के बाहर है, ब्रदर। वही तो हम जानना चाहते हैं, ब्रदर। कि इतने बड़े नुकसान में क्या फाइदा है तुमारा। 60 रुपे का नुकसान, यही छोटी सी बात तो हमारे पल्ले नहीं पढ़ रहे है, ब्रदर। आठ सालों से, इंडिया में आयल के बिजनस में में मेरा ब्रदर टॉप पर है, मुझे कभी भी नुकसान नहीं हुआ चलो अच्छी बात है, लेकिन हमसे तेल खरीदने के बाद उसे हमारे ब्रदर के नाम से बेचोगे ना मतलब पदंपूर पप्पू गोंडा का पोता परमेशी अब अपने ही तेल का मालिक नहीं होगा यह आपका ब्रोकर और आप सप्लायर, गोल्डन इगल कंपनी के सिर्फ एक सप्लायर होंगे हम जैसे लोगों को तेल बेचते हैं ना, वैसे ही यह भी हमारा वही तेल ज्यादा कीमत पर खरीद कर लोगों को बेच रहा है तो इसमें हमको नुकसान क्या हो रहा है, फाइदा ही तो है ना पॉफेक्ट, बिल्कुल सही बात बोल रहा है यह पर इसे यह बात समझ में नहीं आ रही है तुझे प्रॉब्लम क्या है मेरे दोस्त, इसमें हमारा नुकसान ही क्या है क्रिश्णा, नुकसान? ए सिताराम, क्या हो? क्या है क्रिश्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् टेक्स्टेल कंपनी हमारे गाव में आई, उस टेक्स्टेल कंपनी वाले ने हमें कहा कि हम तुम्हें बीश्ट का ज्यादा फैता देंगे मेरा बाप लाल चीता मान गया, दो साल तक तो सब कुछ ठीक चलता रहा, लेकिन बाद में बाद में क्या हुआ? बाद में उन्होंने अच्छानक से सारे दाम धीरे से धम से गिरा दिये वो दाम हमारे लिए कम था, हम सभी बरबाद हो गए मेरे बाप की दुकान बंद हो गई पर दुकान बंद क्यों की? पूरे इलाके में सबसे ज्यादा नाम था तो दुबारा खोल सकते थे न? हमारे पास जितने भी ग्रहाक आते थे, हम बंबे कमपनी भेज देते थे और वो लोग वापस हमारी दुकान पर क्यों आएंगे? हम लोग भारी कर्ज में दप गए फिर उसके बाद मेरे पिता ने कर्जे की वज़े से प्रापर्टी भेज दी और एक दिन उन्होंने खुद को पासी लगा ली दूसरे दिन मेरी माने सबके, सबके खाने में जहर बला के खिला दिया और खुद भी खा लिया मेरे गर में पचीश लोग थे सब ही मर गए सिर्फ एक, मैं बच गया ये दिन देखने के लिए आज भी जिन्दा हूँ रुमाल बेचने के लिए रोते नहीं सितरा आज भी तुम अपने इज़द की रोटी खा रहे हो क्रिश्ना भाई जब कोई हमारी दुकान में खरीदारी करता था तो हम लोग उसे दो रुमाल मुफ्त में दिया करते थे हमने ये रुमाल का भी पैसा कमाने के लिए नहीं बेचा था लेकिन आज यही रुमाल बेचकर अपना जीव अचनारा और गटगट के पर राव क्रिश्ना कोटन तेरी कोटन रुमाल ले लो आप लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या समझाना चाहता था मैं अपना ब्रेंड नहीं बेचने वाला नहीं मैं भी नहीं बेचूंगा मैं भी नहीं बेचूंगा मैं भी नहीं बेचूंगा तुमने हमारे गांवालों का फैसला सुन लिया ना आप निकल लो यहां से कौन है रेड़ी पुला रेड़ी चल भॉंक चल दी लगता है केंब्रेज उनिवासिटी के ग्रैजवेट को सरकारी स्कूल के मामूरी से विद्यार्थी ने मात दे दी क्या बकरा है लोकल केबल टीवी से लेकर इंटरनेशनल चैनल तक जो तुम्हारी फजीहत हो रही है वह देखने लाइक है प्रख्यास बिजनेसमैन देवी शट्टी को गाउवालों ने बेज़त किया हुली दुर्गात आलुका के तेल मार्केट में देवी शट्टी को इकिसान ने ब्रोकर बोलकर अपमानिस किया अचा सुन देवी मुझे एक डाउट है अब मैं तुझे मालिक बुलाऊं या ब्रोकर बुलाऊं कि मेरे बाकर तुरिए करिश्ना को करिश्ना कृष्ना दिते ह्यारि करिश्ना करिश्ना कांगी चाहिए क्या दिते हैं इकेट प्र सम्ति अनिए क्रिष्णा तो फिर थोड़ा पाउडर तो लगा लो क्रिष्णा ये मर्दों के लिए नहीं है ये चुप चुप ये वसावन चन शेकर केशव का बेटा नागेश्मर आप तो जवान हो गया सो क्यूट सेचीज क्रिष्णा मैं मुंबई वापस जा रहे हूं एक सेल्पी लेलू लो ना बाई क्रिष्णा बाई नमस्ते दादी, सब कुछ ठीक है ना? क्या रहे बंसियादो, पुलिस तुमें यहाँ पकड़ के क्यूं लाई है? फिरसे तुने कोई कान कर दिया क्या? वो पुरानी बात हैं, अब मैं मिनिस्टर हूँ, ये मेरे सिक्यूरिटी के लिए है नायक जी नमस्कार, जन्ता केनेता, आज खुद चलके मेरे घर आया है, नमस्कार मैं आपसे कुछ खास बात करने आया हूँ, नमस्ते बाभी, बेटा, कैसे? हाँ, बोलिए, थर्मल पावर प्रोजेक्ट के बारे में बात कर ली थी नायक जी, सरकार वो प्रोजेक्ट तुबारा स्टार्ट करने जा रही है नायक जी, पिछले 25 सालों से आपकी अद्रिक्षेता में ये कमीटी चल रही है अगर आप लोगों से कह दे, वो लोग जगा छोड़ देंगे और हम दोनों आपस में जो भी लेंदेन की बात है वो कर लेंगे सरकार का आदेश है, इसलिए हम इस मार्केट का मुआइना करने आये हैं अब सभी से अनुरोध है कि हमारी साहता करें अच्छी तरह जानते हो तीस साल पहले क्या हुआ था दस गाउं के लोगों ने मेल कर अंदोलन किया था इस प्रोजेक्ट को रोकने के लिए अगर तुमने दुबारा शुरू किया, हम चुप नहीं बैठेंगे हलो यहां गाउं में कलेक्ट साहब आये हुए है क्या करू पापा? आप हमारे घर पर आये हैं तो हम दर्वाजा खुला रखें ताकि आप असानी से हमें लूट सको और हम बाहें पहला कर आपका स्वागत सतकार भी करें आप बहुत समझदार हैं और हम ब्यवकूफ हैं है कि नहीं? तेवहार के दिन हमारे घर आयो, खाना खा कर जाना अरे क्या कर रहे हो तु? अर्वे कर रहे हो मैं पहले नीचे उत्रो तो दादी यहां यहां यह अरे वो जूते पहन के चल गये है मैं बोल गा हो ना चलिए आईए यहां पे सबका एक ही बाप है मेताई सूरी वहां क्या हो रहा बताओ यही क्या बेटी तुमने अभी तक किसी को खाना ने दिया इतने सहरी लोगों को देखकर डर लग रहा है पापा क्यों डरती है मेरी प्यारी बच्ची तेरह पापा भी है ना देखो सब लोग को भूक लगी होगी जाकर सबको खाना खिलाओ जाओ ठीक है ओके रुक जाओ मेरे दुकान में घुसने की पर्मिशन तुमको किसने दी ए सूरी रुको यह जो सर्वे करने आया इने करने दो यह अपना सर्वे करके चले जाएंगे ओय आप ज़रा चुप रहो आपको क्या लगता है कि मुझे पता नहीं है कि आप और मंत्री के बीच क्या डील हुई है सूरी मेरी बात सुनो कितना लिया वहां से बताओ तो क्या बोला मैंने रिश्वत लिये वे तेरी तप आपको कि एल यहां पताओ पताओ नहीं है क्याच पे यह्ञ नहीं है क्या इंज़् क्या यह्जिक कि थान। कर दो लुदती ए कर दोन चुदती ए लुदती पून के नदियां भेह रही है कृष्णा को फोन दो अब ही देता हूं इतनी रात को आप लोग यहां आखिर बात क्या है बताईए हम यहां पर अपना गाहों बचाने आये हैं हम सब ने एक फैसला लिया है उस पर यहां आपकी राय जनने आये है क्या फैसला है आप सबका धर्मल पावर प्रोजेक्ट को रुकवाने के लिए गोल्डन इगल कमपनी के मालिक ने हमसे वादा किया है मैं तो अपना तेल गोल्डन इगल कमपनी को ही बेचूंगा सुरी इतिहास गवा है कि आज तक बाहर वालोंने कभी किसानों की कोई भी मदद नहीं की वो तुमें ज्यादा पैसे दे रहे हैं इसलिए उनके पीछे जा रहे हो ना बाद में वो तुमसे तेल खरीदना बंद कर देंगे तब तेल कौन खरीदेगा उसके बाद तुम पर क्या बीतेगी कभी उसके बारे में सोचा है फिर से अपनी टांग मत रड़ा बीच में समझा गया उस दिन हम लोग तेल देने के लिए तेयार थे लेकिन तुमारी वज़ा से ही रुख गए कुछ सालों के बाद हालात और बुरे होंगे एक साथ खड़े होकर उनसे लड़ते क्यों नहीं मैं पहले जवान था अब तो बिल्कुल बुड़ा हो गया हूँ मुझे अपने बेटियों की शादी भी करवानी है अगर हम सब लड़ाई जगड़े पड़े तो हमारा घर कौन सावालेगा बता जब भी कोई मुसीबात आई हम सब एक साथ खड़े हुए लेकिन आज क्या होगे आपको अरे हम लोग तो साथ में हैं ही सिर्फ आप कोई पूछने आए हैं कि आप हमारे साथ हो या नहीं हो गोल्डन इगल कंपनी को जो लोग अपना तेल देना चाहते हैं वो लोग इस तरह आ जाए तू क्या बूलता है पैसे की लालच में क्रिष्णा नंदी ब्रैंड कभी नहीं बेचेगा संग का फैसला ही आगरी फैसला होता है ऐसा आप नहीं कहा था कहा था ना संग के आदेश के खिलाब जो जाएगा वो मार्केट में तेल नहीं बेच पाएगा ह्पगा प्ट ग्री नहीं यह उते है झालच में एक रसे तेले लाएगा तेले जाएगा यह जगएगा यह है हेलो स्वागत है आपका गोल्डिन एकल कमपनी में कर दो कर दो करदे आखिर कब तक चुप रहोगे तुम कुछ तो करो बेटा तु चल यासे इंसान को जिद्धी होना चाहिए पर इतना भी ज़्यादा जिद्धी नहीं नंदी ब्रेंड को आप उनका सलाम इगल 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 जब पूरा गाउं एक साथ है तो तुम आके ले क्यों खड़े हो बेटा इगल इगले कि अंदी जाए इगले कमा क्ये तो एक साथ है अब पुम आके नहीं ब्रेंड़े है हलो दवाई पूरी दरसे ने गई है अच्छा मजबूत है वो दवाई बीस मिलिड में काम कर देगी वो उधर ही आ रहा है क्या हुआ सर काड़ी पंचार हो गई क्या नहीं वो धूब ज्यादा है ना इसी लिए सर गोगा है लीजे पानी पीजे सर क्या हुआ सर कुछ प्रोब्लम है सर गड़ी के अंदर अजाईए क्या हैुआısı सर ग जए है लाँ, अब जो अब लगा, जाँ, याँ, आफ! ँडाटाटाटाटिए का एंप वाटाटाटा वाटाटाटाटा ए वॉॉॉ ए बगाइंगाटाटाटाटाटा इवॉॉॉ ए पारndर खेरियोग वॉॉॉ ? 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल हुँ जर रिख जर परुँ में包 उतश जर प्याद जर में उर क्यूने मुट गच क्यून क्यून क्योन क्यून क्यून इख कर दोक्र भो कर दो कर सावय कर दो कर दो कर दो और अगम कर द दो कि आपगर greedy फशे हमने दो कि अजने कि दो जने चूँ तो अजना आल को अजना आव पर दो मैंप एगाई तो एगाई आव एगाई! कुछ लो गला विसियों कि भी एगाई आव तो एगा आव एगाई! एलो हम ए ए ए आ का है तू और यह आवाज कैसे आ रही है नंदी शिवनंदी आवाज सुनके हिल गया ना ओ तुझे और तेरे नंदी ब्रैंड को मारकेट से निकालने के बाद भी तेरी अकड कम नहीं हुई है ना मेरे इरादे बुलंद है पसीने की एक-एक बूंद में तूफान भरा है वैसे ही मेरा ब्रैंड है तूफान से मत खेल देवी तू अपने पैसे और शातिर दिमाग से गाओं के लोगों के साथ खेलना चाता है लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूँगा बच्चे मैं अकेला तेरे ही शहर में आकर तेरे ही मांकेट में घुसूँगा और अपना नंदी ब्रैंड बेचूँगा ए ए ए तू चाहें अपने आपको कुछ भी समझ तू कहीं का भी राजा हो पर मैं अब इस काओं का राजा हूँ ए कैटबरीज मैं अपना रास्ता खुद बनाता हूँ आ रहा हूँ मैं अगर हिम्मत है तो रोक के दिखा गाड़ी आ गई सामान उतार लो जी अब हैरान मत होना यह मेरा ही घर है आधा मुंबई इन बावच्चियों पर निडभर है वैसे हम कैटरिंग का काम करते हैं कृष्ण अपना बैग देना अहां कःड़ सामध है कृष्ण लुकममणियों सते भामा के देने नहीं कर देना अे तो कृष्ण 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 यह पूरीय वार रगदो आरिय पतिला पकलो यह ले जा के अमारे कैप्टन को देदो कैप्टन यहां कैप्टन कौन है चद्गु कामें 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 टाइगर रोरी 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 मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ कैप्टन जगन महन क्या चाहिए तुम्हें यह बग्रो वेट ज्यादा था ना चलो जाने दो तुम कहां से आए हो हुली दुर्गा टाइगर उस टीम में हो या इस टीम में यह टीम क्या है First World War, Second World War, North Korea, South Korea. अगर गलती से इस दुनिया में तीसरा World War हो गया थो, तो मेरी टीम में सेफ नहोगे. लगेगा जसे अमेरिका में हो, क्या कहते हो तुम? Hi Captain. Hi, how are you? I'm fine. Krishna, आओ मैं तुम्हें अपने दादा जी से मिलवाती हूँ. Hey, उसकी आँखों को देखा तुमने? मैं तो आँखों के साथ सब कुछ देखता हूँ. मैं उसकी नहीं, उसकी बात कर रहा हूँ. 240 पूरी, 240 पूरी, 360 इडली, 360 इडली, 180, 180, ये नारियल का पेड़ मेरे घर में चल के आगया. दादा जी, ये Krishna है. नमस्कार. Krishna, गंगा ने तुमारे बारे में सब बता दिया. जब तक चाहो तुम इहां रहे सकते हो. इसे अपना ही घर सामझा. आगे बताईए साब. 180 लांच. कौन है? काप्टेन जगन महन आपसे बात करना चाहते हैं. बोलो. पगर चाहिए मुझे. पिछले महने दो दिया था. सिर्फ 15,000. क्या हो खाड़ू उसमे मैं? तो कितना चाहिए तुम? आप 30. बाउसे ज़ादा बागने वाला था. इतना दोगे तो ही रुखेंगे. वना चले जाएंगे. रोज का 3,000 गुड़े 30 दिन कितना हुआ? 60,000 और पिछला एकाफ और 12 से गुणा करने पर 10,08,000 हो गया. 10,08,000 हो गया? मतलब साल का 10,08,000 का घाटा होता मुझे. कप्तान, हर महने 30,000 का किराया तुम तीने लोग दो. नहीं तो मेरा घर खाली कर दो. घर खाली कर दो तुमारा. क्या क्या रहा हो? हर महने 30,000 काहा से तुमारा? उसका भ्याज भी देना पड़ेगा. अब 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 ने चड़ा के निकल ली खुद? मेरी पागार में 1.500 रुपए चोड़ दीजे. इसके सिरेट का भी पेसा चोड़ा हूँ. अब 2,000 और दे तू. 2,000 के उपर 63 रुपए और दो. अब लूट लो सब. क्रिश्ना, लो कड़क चाहे. ये मुंबाई सब का स्वागत करती है और उनकी अच्छी लाइफ भी बना देती है. लेकिन तुम जिस काम के लिए यहां आए हो, नामुम्किन है वो. देवी से कोई नहीं जीट सकता और ये बात सच है. तुम चाहे जितना भी कोशिश कर लो, तो देवी ही यहां का सिस्टम और सरकार है. क्या मैं तुम्हारे लिए कोई और नौकरी ढूंड़ू, क्रिश्णा? गंगा, ओइल मार्केट कहां पर है? ना चीनी है, ना नमक है, ना मसाले है. क्या ही है, ये गोबर जैसा खाना खिला खिला कर मेरा फॉकेट खाली कर रहा है. गंगा, तुम चुपचा बाहर जा रही हो, अपने भाई के साथ कुछ खा तो लो. ये हेरो कौन है? क्रिश्णा, अपने लिए काम ढूंड़ने आया है. हाँ, हाँ, इसे देखके लग रहा है कि ये दूसरे को नोकरे पर रख सकता है, और ये काम ढूंड़ने आया है. बोस, पांच मिनिट रुखो, हे, डाल रहे है, डाल. इन्हें ओल मार्केट तक छोड़ दो. ओके, हेलो, गाड़ी चलानी आती है क्या? जी, मैं कोशिश करूँगा. आ, मम्मधली रोड, अगर याँपे कोई गडबड की, तो तुम्हारी बोड़ी की. पुर्चे निकाल के लेके जाएंगे, इसलिए खंबे की तरह खड़े देना. अब कम तर गैट वाफ इंडिया, तनाइट, शार्पी लावें. ये क्या बोल रहा था था वे? क्या रहा था, शंकर भाई, अच्छे आपमी है. मतलब मैं बहुत स्मार्ट हूँ, तो यही बात जागे गंगा को बताना है. हाँ, हाँ. क्या बताओगे? ये ही कि तुम्हारा भाई बहुत अच्छा है, मार्केट में बहुत इज़्जत है उसकी. अप! मैं उसका कोई भाई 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 नहीं हूँ. मैं वो जादा ही शानपती कर रहा है. चल, चल. संकट से हनुमान छोड़ावे. संकट से हनुमान छोड़ावे. मनक्रम वचन ध्यान जो लावे. मनक्रम वचन ध्यान जो लावे. दादा जी आप ऐसे रात बर हनुमान चालिसा पड़ेंगे तो मुझे नीद कैसे आएगी अगर मैं ये नहीं पढ़ूँगा तो तुम चैन से सो भी नहीं पाऊगे वो क्यों यंग मंग चुम वो आ जाएगा यहां पे वो कौन है हम लोगों से पहले वही रहता था इस घर में वो बिजनेश में बरबाद हो गया इसलिए वहां से लेगा करमर क्या वो देखो उसकी फोटो और उन सभी की आत्माई यहां भटक रही है उठो सभ्यों उस खूसर से पैसे मांगेगे तो वो चिलाएगा एक आइडिया है आज से इस घर में भू तेल पियेगा सबजियां भी खाएगा रूटियां भी खाएगा ओपरेशन यंग मंग चुम ए अंडर्स्टाइंड है तां य yarn खू हूाहह के थो है तो के नहिती। ख्शह के मैंन कहां आए प्यां चूँआप चंचुम चाहहू झासर म हूंत रड़ागा प्माई डि CC हैम आज से रड़ागा रिखे ए न क Remove गंगा गंगा श्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्... आप क्वाने भई? यंग, मंग, शूड़ा. यह रहाँ संसे तो यहाँ. यह है मिरा है. मैं कभीभी आसकता हूँ. और कभीभी जासकता हूँ. मुझसे पूछने वाला तू कौन है? पिट खुजा दे मेरी कर दम नहीं थह है मिल गए कौन है तू? यंगा, मंगा, चुंगा क्या देख रहे है बे? तेरी बीबी आहा है? या बे, चाश्मिस बूद को भी नहीं छोड़े का बे? वो क्या है ना? वो बहुत ही कड़क आइटम थी ना? उसको सिर्फ एकी बच्चा हुआ क्या? फैमली प्लैनिंग कर रहे थे तूने किया है उसने? दूसरों की फैमली में जागता है कितना इंट्रेस्ट लेता है मनुश्य जाती है सड़के मरेगा बे सादा बकवास मतकाल वर्णा तेरी फैमली को प्लेन कर दूंगा सब्सक्राइब? अब निकल यह से यंगे मंगे चुंगाए नमहा अंदर आजाओ दूस्त मुंबई में कैसा लग रहा है? शहर मेरे लिए नया है लेकिन धंदा नहीं तुमने गाउं में एक सवाल किया था कि कोई दोसों में तेल खरित के 140 में बेचे तो फाइदा कैसे हो गया? तुम्हें उसका जवाब नहीं मिला था न? मैं देता हूं उसका जवाब फॉरेन में अपनी पढ़ाई खतम करके वह खाली हाथ नहीं आया था वाइट ओयल अपने साथ लेकर आया था वाइट ओयल 30 रुपए प्रति लीटर न उसमें स्वाध है ना कोई रंग है और नहीं खुश्बू है यह मिडल इस्ट से जहाद से गयर कानूनी तरीके से मंगाता है मौंगभली के तेल में मिला दो तो मौंगभली का तेल बन जाता है और खोपरे का तेल में मिला दो तो खोपरे का तेल बन जाता है क्रिश्णा वाइट स्वान मेरा ब्रैंड पिछले साथ सालों से मेरा फैमिली बिजनेस था उसने उस्वान को मरोड के मार्केट में मुझे खतम करके उठाकर बाहर पैंग दिया पैर पकड़ना छोड़ सिधा मुद्देपया मैं उसका नामो निशान तक मिटाऊंगा उसके मुँपर पूरी तरह कीचड़ पोतना चाहता हूं दील ओके है ने क्रिष्णा अरे दादाजी आप चाहे लेकर क्यों आए अरे मैं सुभ़ साड़े चार बजे उड़ जाता हूं यहां सब मेरे बच्चे जैसे हैं यहलो चाह पीलो ला दे मेरी बारी है तुम सब यहाँ गोटी खेल रो खाना नहीं बना हुए क्या हमें भी खाना बनाना अच्छा लगता है लेकिन तेल खतम हो गया है इतनी जल्दी तेल खतम हो गया पेशली हपते तो लाया था अब खतम हो गया तुम कहो तो सब्जी में पानी का ही तड़का लगा दें तुम लुग बुश्पशक कर रहे हो अगर मुश्पशन नहीं है तो इससे अच्छा मा है चेन्नाई वाले होटल में जाके सुसेट कर लेता हूँ ए फुशी पटाके यहां से गया ना दूसरी जग काम नी मिलने वाला तुझे जाओ तैयारी करो तेल लेकर आता हूँ इस खुसर बुट्डे को ऐसे इधर उधर भुबाते रहो दादा जी सुबह सुबह कहां जा रहे है अरे बेटा मैं खाना बनाने का तेल लेने ले ले अरे हुए खड़े अगर पांच-पांच लीटर बेचोंगा तो मेरा धंदा कैसे बढ़ेगा क्रिश्ना संक्या की शुरुवात तो हमेशा शुन्य से ही हुई है बून-बून से नदी बनती हो फिर सागर का निर्मार होता है एक काम करो तुम पांच लीटर के बदले मुझे एक टिन दे तो मैं तुम्हारी बोनी करता हूँ अरे पैसे नीचे ये दादाजी आप ऐसे लीटीचे व्यापार में बोनी मत खराब करो लो ओयल मार्केट में शॉप नंबर थर्टी टू है शौकद अली बिलेगा वो मेरा पुराना दोस्त है उसको जाके मेरा नाम बता देना वो तुम्हारी मदद जरू करेगा जी बिल्कुल काम खतम करके शुवाज महाराज के सामने खड़े रहे ना ठीक है पानी पुरी का छोटा मोटा धन्ता समझा शॉप नंबर बत्तिस में जाना है मुझे ओ करनाटक से है तू बात करें इस से तुझे छोटा मोटा भियापार लग रहा है पानी पुरी का छोटा मोटा धन्ता समझा इसे ओएल ओएल बिजनिस है ये ओएल असोसेशन पर्मिशन है क्या फुट अतारटी पर्मिशन योनियन पर्मिशन आईएसाई पर्मिशन है क्या नई है इन सब की पर्मिशन लेने के बाद भी तुझे हमारी पर्मिशन लेनी पड़ेगी, खमज गया? है, अग्बेश साले, सर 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 सर, लात मत मारी है, नंदी हमारे भगवान है, नंदी भगवान है, तेरा होगा, हमारा भगवान नहीं है अगर किसी ने अपनी मां का दोद पिया, तो हाथ लगा के दिखाए, यहीं तुम सब की कबर खोद दूगा है, है! है, है! Ice J argh A através GEOF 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 A हुक गच्ड कंष्ड के इंग एक पर किन हमतों। है इंग!! हुदेंे के इंग कि अजस Loveys जीपकार नाट见 चाई कि मेशकार उ हमें कि मेरे जाटे you कि अ मुअ! मेरा इनाम क्रिष्णा है ना वो सदाशी भेगरेने बेजा है ना मेरा इनाम शौकदाली है शौक नमर 32 यहां पर प्यार महबबत की भाशा भी कोई नहीं समझता है और तुम सीधे मार पिट कर रहे हों यहां पर तुम्हारे लिए व्यापार करना बहुत मुश्किल है भाई अल्ला के लिए तुम यहां से चले जाओ सुनो भाईयों मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है मैं इसे नहीं जानता हूं खुदा के लिए मुझे कुछ मत करना मुझे कुछ मत करना भाईय भाईय इस जगह पर मैं गोल गप के बेच रहा हूं भाईया इस जगह से चले जाओ भाईया अरे भाई आप इधर रुख गए तो हमारा धंदा कैसे चलेगा आगे जाईये भाईया भाईया रुको भाईया यह ट्रॉली हमारी है भाईया देदो भाईया अर्णडर के भाईया गाईये गाईया लुद। भाईया विवगर locker लिष्डिये तुम तो बड़ी जल्दी सडक पर आ गए फोन पर तुम्हारी बात सुनके लगा था तुम यहां के आधा मार्केट ही खरीदने वाले हो पर तुम्हें तो यहां पैर रखने लाइक जगह भी नहीं मिली वेस्ट हो गया ना सब कुछ इस देवी के आशरवात के बिना तुम इस मुंबई में तेल की एक बून तक नहीं बेच पाओगे कैसे कमाएगा तू? हूका मर जाएगा अब बड़ा पाउ खाएगा मुझे ब्रोकर बोल कर मेरी बेजती की थी ना अब इस जगह अपने हाथों को जोड़कर यहां सब के सामने I am sorry मुझे बोल लेकिन तू नहीं बोलेगा तू नहीं बोलेगा I love challenges कौन है यह सब यह सब को तुमारा बनायवा खाना बहुत पसंद आया यह सब लोग यहां पर तुमसे ही मिलने आया है यह सारे लोग तुमारे फैन हो गया है आओ आओ क्या हुआ दादा जी यह है माधो रेड़ी बालम अयर शम्भू नायर जौनी राजा और यह हैं करतार सिंग सिस्दपा चैटर जी यह सबी लोग अलग-अलग स्टेट्स में कैटरिन का ही काम करते हैं जैसे मैं यहां पर करता हूँ आज के बने हुए खाने की इनके ग्राहकों ने इनसे बहुत तारिफ की लोग सोचते हैं कि आज का खाना ही बहुत अच्छा बना है लेकिन हम जानते हैं कि खाना क्यों अच्छा बना है यह सब तुमारे खाने के तेल का कमाल है और इसे लिए यह सारे लोग नंदी ब्राहन के तेल को खरीदने आये हैं तुम बात कर लो यह अन्याय हो रहा है, तेल ज्यादे इम्पोर्टेंट है या उसे यूज करने वौला कैप्टन इम्पोर्टेंट है, अगर मैं खाने में सिर्फ टेल डालता मसाले नहीं डालता, तो ये सब खाकर टॉलेट भागते रहते भागते रहते और सबको गल्कोंच छडाने की नोब नवाब आपार जी डबची झाल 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 क्रिश्णा भाई सो रुपे मोबाईल का रिचाज कुपन खरीदा था और इस कैप्टन ने उस कार्ड को स्क्राच करके इसने अपना मोबाईल रिचाज कर लिया है खुद ही देख लो न पर ये स्क्राच कहा हुआ है अरे क्रिश्णा भाई मैं भी हर बार यही सोच के इसको स्क्राच करता हूँ लेकिन ये कैप्टन अल्रेड़ी इसको यूज कर चुका होता है फिर बड़े प्यार से उसको वैसे ही चिपका के ठीक कर देता है तेरी तो है कैप्टन अब आया आया किसने बुलाए मैंने बुलाए कैप्टन अब ध्यान से सुन कैप्टन आज से शंकर के मोबाईल का रिचार्ज तुम करवाओ हलो हाँ कंगा कावेरी देवी शक्टी के वकील के साथ बाजार की तरफ जा रही है हलो तुम्हें सुबह से नहीं देखा हूँ कहा हो तुम वो मैं काव्या के घर आई हूँ उसे बेबी हुए ना उसे देखने आई थी और अब? अब वापस आ रही हूँ सुप्राइज सुप्राइज केंडल बुझाओ, भूख मारो, अरे भूख मारो ना, खाओ, और इंसे भी खा लेना, कैसी है मेरी काविया, और बच्चा, लड़का है या लड़की, लड़की, ओ, जब से आई हो उदास सी लग रही हो, घर की याद आ रही है क्या, पापा की याद आ रही है या फिर, यहाँ पर तुम बोर हो रही हो, मुझे माफ कर दो क्रिश्टा, मैं अपनी सहली के घर नहीं गई थी, देवी शर्टी के ओफिस गई थी, गाउवालों ने तुम्हें बाला बुरा कहा, तु तुम सब छोड़के, इस शहर में तेल बेश्ट लगे, और वहाँ पर पुरा गाउ तबाह हो गया, तेन जवान बेटिया हैं तेरे गर पर और तु ब्यवकूफी कर रहा था, अगर कोई परेशानी थी, तो मुझे बताना था ना, लेकिन मैं आपको क्या मोह दिखाता मालिक, अगर ऐसे ही चलता रहा, जो तेल खरीदा था उसका भी पैसा अभी तक नहीं मिला, अब तो हम ब पापा ने अपनी पूरी संपत्ती गिरवी रख दी, और मा ने भी अपने पूरी गहने बेच दी है, इन सारे टेंजन्स की वज़े से पापा सिगरट पीने लग गए, ये सारी समस्या सुलजाने के लिए मैंने देवी के लॉयर को फोन किया, मैं कोई सोलूशन नहीं निका आ सकता, पर सजेशन दे सकता हूँ, अगर तुम्हें सोलूशन चाहिए तो तुम्हें मुंबई आना पड़ेगा, ओके, ठीक है, सिडाउन, टेल मी, हमारे सारे गाउवाले बहुत मुसीबत में है, बगवान के लिए तेल खरीद लीजे, मैंने मंगाया था ये, जाओ यहा देखो, यह अच्छा है कि तुम अपने गाउं के बारे में सोचती हो, लेकिन उसने जो किया, वहाँ सैक्डू लोगों के सामने, इस बिसनस टाइकून, इस देवी शेटी को, ब्रोकर कहा, क्या उसे मैं ब्रोकर लगता हूँ, हाँ, कोई बात नहीं, I told him, बस एक बार, मु तुमारे गाउं का ठेका नहीं लिया, बस उसे बोलो एक बार सौरी बोल दे, समझाओ उसे, ठिल इम, मुझे एक बार, बस सौरी बोल दे, उसके बाद, मैं तेल खरीद लूँगा। नहीं, मैं ऐसा होने नहीं दूँगी, मैं कल ही चली जाओंगी, देखते हैं क्या होता है, जो बेंस कार में घूमती है, और जो सोने के चमच के साथ पैदा होकर इतना त्याग कर सकती है, तो मैं तो साइकल चलाने वाला आम इंसान हूँ, तुमारे लिए इतना भी नहीं कर सकता है, चलो चलते है, रुको किससे मिलना है, अपॉइंटमेंट है क्या, जाके कहना क्रिष्णा आया है, अपॉइंटमेंट दे देगा, काम क्या है यह बताओ, देवी शट्टी से माफी मांगने आया हूँ, यह दो क्रिष्णा को अलहे है, हमाड़े राव दिश्टी आप उनर उनली के भी एक कि मांगने लिए है रावे सारी आप Feld आप आजैंगल तूम की तूम आजाए हम्य इन पार के सवीचे नाजे इन अड़ी कि चलनी सायरालिव बोलो क्या मदद करूं तुम्हारी मैं यहां सिर्फ अपने गाउं वालों के लिए आया हूँ बागी बाते हम बाद में भी कर सकते हैं तुम्हारी दुश्मनी तो मुझसे है ना तो उसकी सजा पूरे गाउं को क्यों दे रहे हूँ अगर मैंने तुम्हें कोई तकलीव दी है तो मुझे माफ कर दो और उन लोगों का तेल खरीद लो अभी थोड़ा मज़ा है ना वेरी कुट मुझे तो लगी नहीं रहा था कि तुम ऐसा कुछ करोगे एनीवे आम हापई यहां ऐसे माफी माफी मांगोगे तो मुझे मज़ा नहीं आएगा माफी उनके सामने मांगो जिनके सामने मेरी इंसल्ट की थी मज़ा तब आएगा लुक लुक तुमारा प्यारा कृष्णा मुझसे सौरी कहने आया है अगर मैं चाहूं तो तुमारे पूरे गाउं को पाल सकता हूं कृष्णा तुमारे गाउं वालों के लिए मेरे पास बहुत सारा रोजकार है गामन फेक्ट्री लगाउंगा, हीटों की भट्टी लगाउंगा और भी बहुत कुछ लेकिन सिर्फ एक शर्त पर तुमारे पूरे गाउं की तेल मिल बन तेल की कोई मिल नहीं खुलेगी बागी कोई भी काम करो, मैं मदद करूँगा लेकिन तेल मिल नहीं खुलेगी आओ यहाँ आराम से बैठो ए फ्रोकर अभी जो तुने तुर्टुरी बजाई है ना ये मैं अपने गाम वालों को पहले ही सुना चुका हूँ तु उनके काम ठप कर देगा उनके ब्रैंड हडप कर उन्हें भिखारी बना देगा क्या करेगा बे ये गाम वाले बहुत भोले होते तेरी चालबाजियां वो नहीं समझेंगे लेकिन अब तेरी बकवास सुनने के बाद वो सब तुझे अच्छी तरह समझ गये होंगे तुझ पर तरस आ रहा है रे खूर क्या रहा है बे गाउं वालों के रियाक्शन देख आज तक मैं अपना तेल तेरे ही मारकेट में बेच रहा था लेकिन आज के बाद मैं इन गाउं वालों का तेल भी बेचूंगा ए दल्ले जो उखाड़ना है ना उखाड़ ले सौरी बोलो वरना जिन्दा वापस नहीं जा पाओगे हम हुली दुर्ग वाले जब अपने पे आते हैं तो किसी के बाप की नहीं सुनते हैं सीधा भोड डालते हैं इंडियन मत बोल भारतिय बोल कोई पानी मांगे तो हम उसे जूस पिलाते हैं अगर तुने मेरे गाउं और मेरी जन्म भूमी पर गंदी नसर डाली तो चीर दूँगा डॉक्टर कहता है कि तेल खाने से कोलिस्ट्रॉल बढ़ता है तेरा तो वैसे ही बढ़ गया बे हम तेल निकालना जानते हैं अब चाहे वो नारियल का तेल हो या तुझ जैसे सूवर का तेरी भलाई इसी में है किस सुधर्जा वरना सुधार दोंगा मैं यही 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 तो है बोस कावेरी लेके चला देखो बड़ा बॉस सभी तो माने इसको सबसे तकड़ा बॉस जैस भाउड है बड़ा नहीं है शुकंदर बारा किलो सिम्ला मिर्जी तीन किलो दो गिलो भिंडी काका जी खरे版 कृष्णा से मिल लू कृष्णा किजन में है जाकर मिल लू उधर मुंबई के सबसे बड़े और खतरनाक दौन की बैंड बजा दी और यहां वेट के आलू के चिप्स तल रहे हूं भाई मैं तुम्हें समझी नहीं पा रहा हूं रेड़ी मेरे बारे में मत सोज हर कोई नहीं समझ पाता बता क्यों आया है बिजनस डील उस दिन सुपारी दे रहा था और आज बिजनस डील करने आया है क्रिशना सीरियस मैटल है कॉमेडी मत करो चल बोल क्रिशना बाजार में तुम्हारे ब्रैंड की जबरदस्त मांग है डिब्बे वाले के साथ मिलकर तुमने जो अपना धंदा बढ़ाया है आज तुम चाहो तो अपनी खुद की बड़ी सी कमपनी भी शुरू कर सकते हो लेकिन उसमें एक छोटी सी प्रावलम है कैसी प्रावलम तुम्हारे इस ब्रैंड पर I.S.I. की सील नहीं है अगर इस पर वो सील लग गई तो देखते ही देखते हैं पूरे मार्केट पे कबजा कर लोगे अब तुम्हारे गाउं चलते हैं बहाँ जितना भी तेल है वो हम खरीद लेते हैं जितना पैसा लगेगा मैं दूँगा क्रिश्ना प्लीज मान जाओ न इस गोल्डन इगल कमपनी को हम दोनों मिलकर बरबाद करेंगे हलो दादीवा कल क्रिश्ना गाओ वापिस आ रहा है अपने नाइक जी से तेल खरिदने के लिए उनको बता देना ठीक है बता दूँगी हलो मैं क्रिश्ना की दादी जैमा बोल रही हूं क्या हुआ जैमा कल ना मैं और मेरा पोता तुम्हारे घर आ रहे हैं मेरे घर पे आ रही हो लेकिन किस लिए तेल की बात करने क्या बोला भगवान इस बहरी को सुना ही नहीं देता तेल लेने अरे कुछ खास बात करनी है नायाक कल सुबे सुबे क्रिष्णा जैमा हमारे घर आ रहे हैं शादी की बात करने भावी सासुमा कावेरी भी मेरी और वह बेंसकार भी मेरी है यही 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 तो है बोस कावेरी लेके चला देखो बड़ा बोस सभी दो माने इसको सबसे बगड़ा बोस यह बोस ही बोस बोलो भाई इसमें चले इसमें उसमें उसमें यह क्या भाई वो तो मेरे दादा के जमाने की गाड़ी है मैंने यहां सारे लेटेस्ट मॉडल मंगवाएं रेड़ी बेंस गाड़ी का और मेरा बहुत पुराना रिष्टा है उसी में जाओंगा मैंने कहा था ना खटारा गाड़ी है जय हो प्रभू जी क्या खबसूरत गाओ है रेड़ी मुझे लग तक इसकी बैटरी वीक हो गई है मैं स्टार्ट करता हूँ तू धका मार दिमाग खराब है क्या अच्छा तो तू स्टार्ट कर धका मैं मारता हूँ मुझसे नहीं होगा अरे क्यों नहीं होगा तुझसे अरे भाही बैया करो मुझे ड्राइविंग नहीं आती क्या भे तुझे ड्राइविंग नहीं आती धिरे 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 कोई सुन लेगा तो बेज़ती हो जाएगी लो कर लो बादे काम करो तुम दग्का मारो मैं? हाँ होई, जुक्के क्या कर रहे हो बेल आने वाले, तुम्हारी लग जाएगी हाँ हेल्प करना मुझे क्या देगा क्या चाहिए बोलना कोट कोट लेगा? हाँ अब मार दग्का मारना जोर से क्रिष्णा मैं नहीं आता, तुम आ अरे, रिवर्स गेर में डालना गाड़ी आटोमेटिक है, अपने आप आ जाएगी इस गाड़ी ने सिर्फ आगे जाना सीखा है पीछे कभी नहीं जाती अगर ब्रह्मा भी आ जाए ना, तो भी मैं आगे नहीं आऊँगा तू ही पीछे आ अब तेरे ब्रह्मा तो नहीं आएंगे, लेकिन तू दोड़ के जरूर आएग पलट के देख क्या क्या देखरों को मिलेगा या तेरा कोट का है रेडी यहां के मज़ूर तो बहुत ही कॉस्टली हैं क्रिष्णा क्रिष्णा भैस भी बैठेगी क्या मैं नहीं उत्रों का आरे क्रिष्णा अरे क्रिष्णा क्रिष्णा सुन अरे जवाब तो दे उगजा रुगजा आरुगजा क्या वा क्रिष्णा गाली बन गजा बंद हो गई कहां जा रहे हो तुम? नाइक जी के खर खटारा जोड़ी के रामप्यारी ले जाओ ये लो अब क्या है? क्या बोलना चाहते हो? आजा बैठ जा भाई, मैं नहीं क्यों? साइकल पे बैठना नहीं आता? मुझे पाइल्स है और यहां का रास्ता भी टेड़ा है आगे है? आगे नहीं है, पीछे है ये नहीं है जो मैं बोलाता आगे क्या करना है? तुम्हे काम करवा अकेले गाँ जाओ मैं फोन करके गाड़ी ठीक करवाता हूँ तुम जल्दी से तेल ले आओ ठीक है, कोई यहीं पे मजे ले लेकिन तेल लाना मत भूलना ये क्या है रहे? ये साइकल पे आ रहा है हीरो है वो, ये उसका स्टाइल है ये लोग आलती क्यों उतार रहे? ये अमा, मतलग की बात बोलो ना मा, रुको, गाउवालों को आने दो गाउवाले क्यों आ रहे हैं, पाटी बाटी है गया उनकी पास भी तेल है ना, इसलिए बुलाया है ठीक है, ठीक सभी लोग आ गये हैं, जै अमा, किसलिए आई हो बताओ ना मा, रुको, पंडी जी को भी आ जाने दो ए दादी, पंडीत क्यों? वो सभी शुब मूरत देकर ही हमें तेल देंगे ठीक है, ठीक है मैं और मेरा पोता, आप लोगों से कुछ मांगने आए हैं बिनती है कि मना मत कीजिएगा कैसी बात कर रही है, जब सब लोग तयार हैं तो बच्चों की खुशी में ही हमारी खुशी है ए दादी ये चल क्या रहे? तेल लेना है लेकिन यहां तेल में कुछ काला है सर्माओ मत, खोल के बोलो बोलो ना बेटो बोलो ना बोल दो ना मुंबई में मैंने बिजनस शुरू किया अच्छा चल रहा है गाउवालों का तेल खरीद लोके तो सारी समस्या दूर हो जाएगी ऐसा कावेरी ने कहा अगर आप सभी सहमत है तो सारा देल मुझे ही दे दीजे मैं मुंबई में बेचूंगा हमें लगा था कि तुम अपनी शादी की बात करने आयो लेकिन तुम यहां गाउवालों की भलाई की बात करने आयो गाउवालों ने तुम्हें अकेला छोड़ दिया था लेकिन तुम्हें आज भी उनकी परवा है बेटा क्रिश्ना क्रिश्ना सुनो दीदी न कहा है क्रिश्ना से कहना कि वो चुपचाब घर के पीछे आ जाए तुम बिजनिस के लिए आये हो सही कहा और मेरा क्या तुम्हारे लिए भी पूछने में डर रहे था मैंने वो बड़ी गाड़ी और कावेरी को तभी बुकर लिया था जब मैं पांचवी में बढ़ता था तुम्हारे पापा तुम्हें मेरे इलावा किसी को नहीं सौपेंगे हलो मुझे अच्छी तरह मालूम है कि कब मुझे शादी की बात करनी है और कब बिजनस की सुनो भाईयो अगर मैं अपना तेली से बेचता हूं इसके नंदी ब्रैंड का छोटा सा लेबल चिपकाऊं तो आपको कोई अतरास तो नहीं कौन बोलने वाला है लगावना अब क्या लेने आया तु भाई इसे हम सबने अकेला छोड़ दिया था यह अकेला ही मुंबई गया और तेल बेचकर हम सब की इज़त बचाई चोटा सा स्टीकर नहीं बड़ा स्टीकर लगेगा नंदी हमारा भी भगवान है आज से हमारा एक ही ब्राण नंदी ब्राण रहेगा लेकिन एक शर्त पर पहले यह अपने को माफ कर दे तभी मैं इसको अपना ब्राण दूंगा वरना नहीं दूंगा जा तू भी क्या याद रखेगा माफ किया दुझे सर रेडडी कृष्णा से मिल गया है और तेल खरीदने गाउं गया है अगर वहां से तेल आ गया तो हमें प्रॉबल्म हो जाएगी अब खेल में मज़ा आ रहा है खेलने दो से सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आओ बेटा अबबा सलाम जीती रहो बैटो नमस्कार से तूम भी बैटो अबबा ये क्रिश्णा है मुंबई में ये तो हाँ जानता हूं मार्केट में देखा था इसे आपके बेटे इर्फान अली ने ओईल माफिय के बारे में बहुत सारी इंफोर्मेशन ही कठा कि थी गंगा नहीं मुझे बताया था उससे रिलेटेड अगर कोई डॉक्यमेंट है तो क्या आप मुझे दे सकते जिस कंदे पर बिठा कर बेटे को बड़ा किया था उसी कंदे पर उसका जनाजा भी उठाया था मैंने और जनाजा उठाने की हिम्बत नहीं है मुझे मैं अबबा दरसल मैं कुछ नहीं कर सकता जाओ यहां से जो सच को दफन कर दे ऐसी कोई कब्र नहीं बनी सर यह क्या ना टेक है सभी डिब्वों पर नंदी चिपके हुए है इतना है नहीं कैप्टैन हमारे इस गोडाउन में बारह हजाट इन के डिब्बे हैं सूपर यहां से चार डबब ले चलती है उसे बाजार बेच कर फॉरन स्कॉच गटेंगे सब लोग है अउटाउ टाउटाउटाउटाउटाउटाउ लूंगी उठाए पेंदी रखने में बड़ा मज़ा आता है ठंड़ ठंड़ क्या है इसमें मेरा हाँच चुपा गया क् रहा आद्मिय है यह भी है चुबा अरे रुक कल यह मूँ कासा दोएगा मूँ बंकर गोड़े हस क्यों रहा है मैं इसको देखके नहीं हस रहा है मेरे को आपको देखके हसी आ रही है क्यों बे क्योंकि तुमने अपनी लूंगी उठाई और डबे पे बैठ गाए आपको तो चड़ी पहनने की अदत भी नहीं है तुझे भी पता है वे वो टीन अलग है यह तीन अलग है जरा उठके दिखाओ अभी दिखाता हूं वह यह तुझे अपना मुं काचो दोओंगा आप इस वाला काचो दोगे यह सोच निकलेगी कैसे यह कॉमेडी का टाइम यह जा उस बटले को ढूड के लाँ जाए जाओ उस बटले को दूड के लाँ जाओ आओ बेटा आओ उस बैचारे का हाथ उसमें चिपक गिया है अगर तुम उसका हाथ उसमें से चुड़ा दोगे तो तेरे इस गनपती को कुछ खिलाओ तुमगा अरे उसके हाथ का जाने दो अपनी दरश्रीव के बारे में साचो शुबह कैसे करोगे और अगवान का सब मै काशी के बाद जाओ के तो तब ही कुछ हो सकता है काशी मेरा अपोजिशन पार्टी वाला काशी मेरे इस बच्चे ने एक बेवकूफी कर दिया है तीन उठाते समय हाथ उसमें अब देख हम सभी साथ में काम करते हैं तो इसे ऐसे छोड़ नहीं सकते तुम बस इसे छोड़ाने का सलूशन बता दो यह जान जाएगा तो खुद ही छोड़ा लेगा उसके हाथ की बाद छोड़ तू अपनी डिक्की के बारे में सोड़ अगर ऐसी चिंकी रही तो कल अब करने जो तेरे बुलाने से चली आएगी जगन वहन आया है उठ जाए मेरे भाई कौन है मेरी पेंदी लेंदी हो गई है घलती से इस पे बैठ गया था है एल्प मी प्लीज ए गंगा को बलाओ नहीं नहीं अबे गधो सोजाओ मैं तो रोज ही जागता हूं जब तु दारू के लिए तेल चुराया करता है अब उसी दारू से छुडा ले अपने आपको इसी वज़े से तेरी इसमेने की सेली कट जब तेरा उस डब्बे से पीछा छूड जाए तो आके मेरी पूरी पीट खुजा देना हाँ बूल रेड़ी हलो भाई चपाई चड़ रही है सील मिल गई ना हाँ बारा बजे तक मिल जाएगी उसी के इंतजार में हूं मेरे भाई कल से तुम हर तरफ राज करोगे नंदी एंपायर इंतजार करो जल्दी बताता हूं इस वक्त को भाई हमेशा याद रखना बुरा समय अब खतम हो चुका है क्यों सब क्या हूँ नंदी तेल कंपनी यही है नंदी ब्रैंड को ओनर तुम ही हो हाँ मैं हूं वेल आउस के दर है आपका हलो हलो आखिर हुआ क्या है ऐसे बुश्टाश क्यूं कर रहे है यह से पता चला तुम्हारे आउइल में कैमिकल है यूर अंदर अरेस्ट ने ने आपको को गलत है में हुए है यह कृष्णा ऐसा नहीं है दादाजे आप फिकर मत कीजिए मैं देखता हूं हम् है यंदर को फोम करो हाँ यंदर यंदर मेरे जैसा कोई बेवकूफ नौ सीखिया ही इस मुंबई के मार्केट में पैर रखने की इम्मत करता है पैदाई शीराज कुमार है किंग अफ मार्केट इनकी ठाट तो देख अब ये लोग तुझे यहां के कोट नंबर 82 में लेके जाएंगे वहां का जज है पट्टा बेरा अगर सुबूत सच है तो कोई फार्क नहीं पड़ता कि तू कौन सीधे जेल में जाएगा लोयर प्रताप सिना को इतना खिला दिया है कि तू कितना अच्छा आद्मिया उसे कोई फार्क नहीं पड़ता हाँ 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 यह रहाँनर आई एसाए के सर्टिफिकेट के लिए नंदी ब्रैंड कंपनी ने अपलाई किया था उस नंदी ब्रैंड ओईल में 40% लिक्विट पारफिन पाया गया यह लाब रिपोर्ट्स है यह है इसके टेस्ट रिपोर्ट्स और डॉक्यमेंट्स देख लेजिए लिक्विट पारफिन यह रॉनर एक पेट्रोलियम बाई प्रड़क्ट है यदि इस टेल का इस्तमाल लड़कियां करे तो वो समय से पहले ही मैचूर हो जाएंगी यह कहना चाहता हूं मैं लड़कियों के अलावा यह आम लोगों के लिए भी खतरनाक साबित हो सकता है कुछ लोगों को हार्ट अटैक हो सकता है प्लेट प्रेशर, शुगर हो सकता है एंजाइटी, कैंसर जैसी भयानक बिमारिया भी हो सकती है यूर अनर हम जानते हैं कि गाउं के लोग बहुत बोले होते हैं लेकिन ये नहीं है इस तरह से जहरीले तेल बेशने वाले कट घरे में खड़े जहरीले इंसान को इस रिपोर्ट के मुताबिक ये तेल मिलावटी है आप ये मानते हैं? हाँ मानता हूं सर लेक्विड पैराफिन कितना जहरीला होता है इसका अंदाजा है आपको? जी बिल्कुल जानते हुए भी ये अपरात करने के हिम्मत कैसे कि आपने? ठीक है अब इस पर बहस करने के लिए कुछ नहीं बचा आप अपने बचाओ के लिए कोट में कुछ कहना चाहते हैं? सर आपके रिपोर्ट में जो कुछ भी लिखा है वो सब बिल्कुल साच है वो तेल मिलावटी है ये भी साच है लेकिन एक जूट है सर वो तेल का पैकेट मेरा नहीं है ये पैकेट उस फेमस बड़ी कमपनी का है जो लाखों लोगों को अपना तेल बेच रही है और इतिफाक से उस कमपनी का मालिक हमारे देवी शेटी जी हैं वो देखें वहाँ बैठें No, Your Honor ये केश को डाइवर्ट कर रहे हैं इस केश का देवी शेटी से कोई संबन नहीं है अगर इससे संबन नहीं है तो क्या वो यहाँ 2020 का मैच देखने के लिए आएं सर, आपके पास एक रुपे का सिक्का है क्यों? उस तेल के पैकेट को जरा उस सिक्के से स्क्रैच करके देखें वो क्यों? कोर्ट में तमाशा करना चाहते हो क्या? I'm sorry सर, मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है हाँ लो सर, मुझे कहीं भी ये साबित करने की जरूरत नहीं है कि मेरा तेल प्यूर है मुम्बई में 120 डबे वाले रोजाना पांच लाख लोगों को खाना खिलाते हैं मेरा ही तेल इस्तमाल करके आप पता कर सकते हैं सर इतना ही नहीं सर इस कोट के कैंटीन में मेरे ही कंपनी के ब्रैंड का तेल यूज किया जाता है खाना बनाने के लिए सर हम गाउवालों को सिर्फ पैदा करना आता है मिलावट करना नहीं यदि आपको अभी भी शक है तो यहीं जाच करवा लीजे अगर मेरे तेल में आपको एक पैसेंट की मिलावट मिली तो अगर आप मुझे भांसी की भी सजा देंगे तो मुझे मनसूर है हलो हमने सुपर मार्केट से कल जो तेल खरीदा था ना हाँ जी, दो लीटर गोल्डन इगल का हाँ, वो दोनों पैकेट लेगार तुम अभी तुरंत कोर्ट में आ जाओ आते वक्त वन वन फाइब में जो केपी पाठील रहते हैं ना उनको भी साथ मिले कर आना ठीक है हलो, मिस्टर देवी शेटी, कोर्ट की कारिवाही चलने तक आप बाहर नहीं जा सकते और ना ही आप किसी को कॉल कर सकते हैं सिट आउन, सिट आउन सर, प्लीज बैठ जाए प्लीज नमस्कार सर रेटायर होने के बाद तुम अपना काम तो नहीं भूल गए ना अच्छा, कृष्णवेनी वो दोनों तेल के पैकेट पाठील को दे दो ये लीजिए पाठील जी, एक गोल्डेन इगल का तेल है और एक नंदी ब्रांड है इन में से मिलावट की मात्रा मालुम करनी है जो वकिल साब, बेहिमानी के पैसे सही मांदारी दिख चुकी है, ऐसा लगता है इस रिपोर्ट के मुताबिक, नंदी का तेल शुद्ध है और गोल्डेन इगल कुकिंग ओयल कमपनी के तेल में 40 प्रतिशत लिक्विट पैराफिन की मात्रा पाई गई है मतलब, कृष्णा का इलजाम सही है नेवी शेती को तुरंद कश्टडी में लिया जाए जब तक पूरी खान भी नहीं हो जाती गोल्डेन इगल कमपनी और उसमें बने प्रोड़क्ट को सीज कर दिया जाए पूरे देश में गोल्डेन इगल कुकिंग ओयल की बिक्री पर रोक लगा दिया जाए ये कोट का आदेश है बिस्स टाइकुन देवी शेटी को हिरासत में ले लिया गया है क्योंकि उनकी कमपनी के तेल में पैरफिन की मातरा जादा पाई गई है अब तुझे दिखाऊंगा कि देवी शेटी कौन है वो कहा वाद है ना कुट्टे की पूँच कभी सीधी नहीं होती वो तुझ पर फिट बैठती है मुझे इरफान अली समझा है जानता है जब तक समंदर शांत रहता है ये पूरी दुनिया बड़े चैन्स से सोती है लेकिन जब उसका सब्र तूटता है तो सुनामी बन के कहर बन जाता है एए कैटबरी आइ लव चैलेंज़स आइ लव चैलेंज़स बोलता है ना जा जेल की कोठरी में उनको सुनाना क्यार है रेड़ी आजा मेरे लिए क्या पैकेच सोचा है भाई अचा ये बताओ कैसे पता चला कि मैं और देवी एकी साथ है जब तुने मुझे भाई बोला तभी समझ गया था कि तू कोई गधा वदा नहीं बलकि गधे से भी गया गुजरा है जो दूसरों के लिए गढ़ेख होता है ना एक दिन खुद उस गढ़े में गिरता है लेकिन असली सुल्तान वही होता है जो दूसरों को सुल्तान बनाता है उनकी मदद करता है अब मेरी बात ध्यान से सुन और अच्छी तरह समझ भी लिए विलेन कितना भी पावरफुल क्यों नहों लेकिन आखिर में जीत किसकी होती है हीरो की आया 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 सब का है ये बोस शेरी है देको यारो ये है सबसे खास सभी दो माने इसको समसे तकड़ा बस किस राइड इस बस्ता है क्या है बस एक जानकारी चाहिए थी एक रूपे का सिक्ष करके अपना फूल रिचार्ज करते हैं आपने उसी एक रूपे के सिक्ष करके स्क्रेप बना दिया उसे कैसे कर लिया भाई ये सब मेरा नहीं तेरा किया हुआ है मैंने किया कृष्णा, तुम जिस इरादे से अपना गाओं छोड़कर यहां मुंबई में आये थे वो आज पूरा हुआ अभी पूरा नहीं हुआ दादा जी, ये तो सिर्फ शुरुवात है देवी, जो लड़का गाओं में कंचे खेला करता था उससे तुमने शहर बुला लिया फुटबॉल के लिए और अब वो गोल पे गोल किये जा रहा है भाई उसे लग रहा है कि मुझे जेल भेज कर वो जीत गया है लेकिन फिलाल वो जेल में तो बंद है लेकिन सिर्फ मिलावट के केस में लो़र कोट में हार गया तो हाई कोट में अपील करेगा अगर वहां भी हार गया तो सुप्रीम कोट जाकर बेल तो ले ही लेगा और दوبारह वही बिजनस शुरू करेगा फिर हम कुछ नहीं कर पाएंगे वो हमारे गाउं तक भी पहुंच जाएगा अब हमें उसके बिजनेस और पूरे सामराज्य को जड़ के साथ खत्म करना है जिस आदमी को अपने पैसे पर घमंड हो उसे जड़ से बरबाद करना इतना आसान नहीं देवी उससे उलचना आसान नहीं है उसने पहले से ही हमारी कबर खोद रखी है और सुनो ये पता चलने के बाद की हमने ही इरफान अली को मारा है वो और गहराई में जाका सुबूतों को ढूंडेगा कैसे हो सदाशी भेगडे मेरा बेड़ा किसी एक्सिडेंट में नहीं मरा था उसका कतल हुआ था उसका जनाजा मैं आज तक नहीं भूल पाया हूँ लेकिन अब उसके उस अधूरे काम को पूरा करना है खोदा ने मुझे एक और बेटे से नावाजा है अल्हा तुम्हारा नेगहें बान बनेगा क्रिश्णा बहिया इर्फान अली का बाप शौकत अली क्रिश्णा के पास चला क्या है दिभी तू डर मत मैं जैसा कहता हूँ जैसा कर तब्बे वाले हाउसे सभी को बलाओ और मेरे कुदाम पर लेकर जाओ आज रात को मैं यहां से फरार हो जाओंगा ये देवी शेटी आज तक कभी नहीं हारा है और ना ही कभी हारेगा ये तो अकेला ही बैठा है यहां जो थे सारे के सारे कहां गए छोड़ूंगा ने दोक्यूमेंट्स देते ए रेड़ी गन दिखा रहा है फेर भी तू काप रहा है तेरे पास भी तो कुल हड़ी है आँ तो गन फेक और ले ले मैं तेरे सारे टैलेंट्स वाकिफ हूँ इलजान तेरे सीर पर था लेकिन सलाखों के पीछे कोई और खाड़ा है मोच से मत कहलना डोक्यूमेंट्स दे दे चला जाओंगा मैं यहां से क्याप्टर बाई एंग्लिश में है नो रीडिंग इंग्लिश ओक्सफोर्ट लेवल तो पड़ के दिखा अनपड़ चोर खोली से डॉन्दीजी मर गए बाई महात्मा गांधी मर गए महात्मा गांधी को मरे सत्तर साल हो गए आगे पड़ागे इंद्रा गांधी की हत्य हो गई इंद्रा जी भी मर गई इंद्रा जी आपक अबे ओई उनको भी मरे चौंतीस साल हो गए अगला देख अगला देख इसको ज्यादा देर तक रोकना हाँ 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 है एच डी देव गोड़ा बन गए है भारत के 11 प्रधान मंत्री बढ़ाई हो अबे कैप्टन तुझे डॉक्यूमेंट्स के लिए कहा था पुराने न्यूस पेपर क्यों पढ़के सुना रहा है ये हलो क्या हुआ यहां ना तो डॉक्य डॉक्यूमेंट्स हैं और ना ही डब्बे वाले सिर्फ क्रिष्णा है यहां गोली मारतों कैसे मुझे पता है उससे डॉक्यूमेंट कैसे हासिल करने है सबसे पहले तू वहां से निकल यह तुम क्या कह रहो देवी तुम नहीं चाहते है इससे मारू उसकी तरफ ध्यान से देख तू से मार सकता है क्या एक मिनट थोड़ा रिसकी तो है डाउट है मैं जो कह रहा हूँ चुपचाप सुन इकल वहां से कूल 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 बाई चलता हूँ बाई रग दे पेटी वहां पर कैप्टन यह तो गया यहां से लेकिन इसके बाद जो भी आएगा मैं देख कुम जाओ यहां से आपको यहां आने से मना किया था क्यों आये हैं यहां आप अकेले आयें जब भी कोई समस्या आती है कृष्णा बचा लेता है जो बच्चा बच्पन में कंचे से खेला करता था आज वो मुंबई में अपनी कमपनी जमाने के लिए जद्दुजहद कर रहा है पैठ जा बच्पन में तुम क्या कहा करते थे कावेरी भी मेरी है और बेंसकार भी मेरी है कावेरी को लड़के वाले देखने आ रहे हैं यह तुम्हें कौन बताता था कोई मुझे फोन करके बताता था मतलब आठ आठ हा मैं क्रिश्ना कावेरी हमेशा एक साथ रहें मैं यह चाहता था ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं आप अभी सो जाए हम सुबह बात करेंगे अगर मैं सो गया सुबह का सूरज नहीं देख पाऊंगा क्रिश्ना इस शरीर को दफनाने का समय आगया है नाइंग जी यह आप क्या किया रहे हैं चली होस्पीडिल चलते हैं उन्हों उन्होंने मुझे इंजेक्ट किया है जिंक फासफेट से चुहा मारने का जहर्ण एक बार शरीर में चला गया तो हार्टबीट बढ़ जाती है ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है आत्मी ज्यादा देर सिंदा नहीं रह सकता उसने मुझे तुम्हारे पास डॉक्योमेंट्स लेने के लिए भेजा है यही उसका प्लान था अगर में डॉक्योमेंट्स लेकर नहीं पहुंचा तो कावेरी क्रिष्णा तुम वादा करो तुम कावेरी और गाहँवालों की रक्ष नाइक जी नाइक जी जी नाइक जी दुम एलाएक जी नाइक जी नाइक जी नाइक जी एलाएक जान मठी पाप पापो रेराएक अगर ये काम तुमने पहले ही कर दिया होता तो एक जान बच जाती जाने अन जाने उसकी मौत का कारण तुझे ही माना जाएगा ओई क्रिशना तु क्या सोच रहा था कि डॉक्यूमेंट्स लेकर आएगा तो इसे जिन्दा छोड़ देंगे अब ना तो ये बचेगी और ना ही तू बचेगा अब इसे छोड़ दे या मार दे लेकिन तुम सब जरूर मरोगे अगर तेरी कोई आखरी इच्छा है तो बता दे अब तुझे सीधे उपर पहुचाना है बचेगा नहीं तू अजिए तुमकाना है बचेगा है तुमकाना है तुमकाना है नहीं है कर दोन्य है अब वड जिए अब वड Caitlin झाल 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 झाल